अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। प्यारे बच्चों, उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैर आफ़ियत से होंगे। प्यारे बच्चों, आप जानते हैं कि हमने कल अपने लेसन नंबर टेन स्टार्ट की है माई स्कूल, जिसमें हमने आपको पढ़ाया स्कूल में हम क्या क्या करते हैं, कौन सी चीज़ें हम नई नई चीज़ें हम स्कूल में सीखते हैं या कौन कौन सी एक्टिविटीज़ हम स्कूल पे करते हैं। तो उसके बाद जो है आज का जो हमारा टॉपिक है that is different rooms in a school. School में अलग अलग जो रूम्स होते हैं, अलग अलग जो कमरे होते हैं, वो उनके बारे में हमें आज पढ़ना है कि कैसे हम लाइक अलग अलग जो रूम्स होते हैं स्कूल में वो हम कैसे उनका मतलब इन अ डिफरेंट वे हम उनका यूज़ करते हैं, अलग अलग तरीके से हम उनका इस्तेमाल करते हैं। लाइक हम कैंटीन में आ, मतलब खा कुछ चीज़ें खाते हैं या हम ग्राउंड में खेलते हैं या क्लासरूम में हम पढ़ाई करते हैं, ऑफिस में मतलब जो प्रिंसिपल सर का रूम होता है ऑफिस, वहाँ पे हम हमें हम तभी जाते हैं जब हमें वहाँ पे कोई इम्पोर्टेंट का, काम होता है या मतलब कंप्यूटर लैब में हम उस टाइम जाते हैं जब हमें कंप्यूटर की क्लास होती है या लाइब्रेरी में हम उस टाइम जाते हैं जब हमें कोई चीज़ पढ़नी होती है। तो इसी इस टॉपिक में हमें ये पढ़ना है कि कैसे हम अलग अलग कमरों का इस्तेमाल अलग अलग तरीके से करते हैं स्कूल में। There are many rooms in a school. School में हम जानते हैं कि बहुत सारे अलग अलग कमरे होते हैं। वहाँ पे सिर्फ आप ही का क्लासरूम नहीं है, वहाँ पे अलग अलग बाकी क्लासेस के लिए बा, बाकी स्टूडेंट्स के लिए अलग अलग क्लासेस होते हैं या बाकी अलग अलग रूम्स होते हैं। लाइक लाइब्रेरी होती है वहाँ पे, लेबोरेटरी होती है वहाँ पे या कंप्यूटर लैब होती है वहाँ पे। तो अलग अलग कमरे होते हैं स्कूल में। These rooms are meant for different purposes, let us read about them. और ये जो अलग अलग कमरे होते हैं वो अलग अलग चीज़ों के लिए बने बने होते हैं, वो अलग अलग मतलब कामों के लिए बने होते हैं। हम अलग अलग कमरों में अलग अलग रूम्स में अलग अलग काम करते हैं, अलग अलग ऐसी एक्टिविटीज़ करते हैं। लाइक हम क्लासरूम में पढ़ते हैं या हम मतलब ऑफिस में कोई इम्पोर्टेंट काम से जाते हैं या हम लाइब्रेरी में पढ़ने के लिए जाते हैं, कोई बुक पढ़नी होती है हमें तो लाइब्रेरी में हम जाते हैं। जब कोई एक्सपेरिमेंट में हमें करना होता है तो हम मतलब लेबोरेटरी में जाते हैं या कंप्यूटर की क्लास जब होती है तो हम कंप्यूटर लैब में जाते हैं। तो इसी तरह हमें आज पढ़ना है कि कैसे अलग अलग जो रूम्स होते हैं स्कूल में हम उनका अलग अलग तरीके से इस्तेमाल करते हैं। पहले सबसे पहले जो हम पढ़ने वाले हैं that is classroom. Classroom आप सभी जानते हैं ना, क्लासरूम किसको बोलते हैं। क्लासरूम वो कमरा होता है जहाँ पे आप ही के क्लास के बच्चे, आपके क्लासमेट्स बैठ के आपके साथ पढ़ाई करते हैं। और एक बात और है कि आप स्कूल में सबसे ज़्यादा टाइम कहाँ पे स्पेंड करते हैं, अपने क्लासरूम में।
Classroom. Teachers teach us many things in the classroom. जो टीचर्स होते हैं, जो हमारे उसातिज़ा किराम होते हैं, वो हमें बहुत सारी चीज़ें सिखाते हैं, बहुत सारी चीज़ें पढ़ाते हैं क्लासरूम में। There is a black board और white board in the classroom. Classroom में या तो ब्लैक बोर्ड होता है या आ, एक वाइट बोर्ड होता है जिस पे हमारा जो टीचर होता है हमारा या हमारी जो टीचर होती है वो लिखती है। यहाँ पे ये एक क्लासरूम है, ये क्लासरूम की पिक्चर दी गई है। आप आपके स्कूल में भी ऐसा ही क्लासरूम होता है, ऊपर पंखा होता है, आगे आपके आगे एक वाइट बोर्ड होता है या उसके साइड में अलग से नोटिस बोर्ड होता है जिस पे अलग अलग सी नोटिस लगी होती है या आपके टीचर ऐसे आपके सामने आपको पढ़ाते हैं और आपके लिए अलग अलग सी चेयर्स लगी होती है जिस पे बैठ के आप पढ़ाई करते हैं। The teacher writes on it when he she teaches. जब uh, ये जो वाइट या ब्लैक बोर्ड होता है, जब टीचर हमें पढ़ाता है वो उस पर कोई इंपॉर्टेंट चीज़ लिखते हैं। There is a desk and a chair for every child. आपने देखा होगा आप आ, अपने आ, मतलब क्लासरूम में डेस्क पे आप अपना बैग या कॉपीज़ वगैरह रखते हैं और आप अपनी चेयर पे बैठते हैं। तो हर एक स्टूडेंट के लिए क्लास में डेस्क और चेयर होती है जिस पे आप अपनी आ, मतलब बुक्स रखते हैं और चेयर पे आप बैठते हैं ताकि आप अच्छे से पढ़ाई कंफर्टेबल आप होके पढ़ाई करें। There is a table and a chair for teacher. और टीचर के लिए हर एक क्लास में चेयर होती है बैठने के लिए और डेस्क होती है कॉपीज़ वगैरह साइन करने के लिए, चेक करने के लिए। A student spends most of the time in the classroom. जो बच्चे होते हैं, जो मतलब स्टूडेंट्स होते हैं, जो शागिर्द होते हैं, वो सबसे ज़्यादा most of the time they spend in the classroom. वो सबसे ज़्यादा स्कूल में जो टाइम स्पेंड करते हैं वो सबसे ज़्यादा टाइम क्लासरूम में स्पेंड करते हैं। आप आपने देखा होगा जब सुबह आप सवेरे स्कूल आते हैं, थोड़े टाइम तक आप खेलते हैं, फिर असम्बली होती है आधे घंटे तक, फिर आप मतलब दस से एक बजे तक क्लासरूम में होते हैं, फिर एक से दो बजे तक लंच होता है, फिर फिर से आप दो से तीन बजे तक मतलब क्लासरूम में होते हैं। तो सबसे ज़्यादा टाइम एक स्टूडेंट स्कूल में कहाँ पे गुजारता है? अपने क्लासरूम में। तो क्लासरूम हम हम कैसे क्लासरूम का इस्तेमाल करते हैं या कौन सी एक्टिविटीज़ हम क्लासरूम में करते हैं वो हमने आपको आज पढ़ाया। तो नेक्स्ट lecture में हम आपको इंशाअल्लाह दूसरे रूम्स के बारे में पढ़ पढ़ाएंगे जो हम स्कूल पे देखते हैं या जहाँ पे हम स्कूल पे जिनमें जाके हम स्कूल पे बहुत सारी एक्टिविटीज़ करते हैं। आज के lecture में इतना ही। अल्लाह हाफिज़।